ये आकाशवाणी है। प्रस्तुत है कार्यक्रम सुर्खियों में। इसके अंतर्गत सुनिए Sickle Cell Anaemia के उन्मूलन पर चर्चा। इसमें भाग ले रही हैं जनजातीय कार्य मंत्रालय की अपर सचिव R. Jaya. कार्यक्रम का संचालन कर रहे हैं Vishal Sharma.
सिकल सेल एक गंभीर अनुवांशिक बीमारी है और बच्चों को अपने माता-पिता से मिलती है। इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं जनजातीय कार्य मंत्रालय में अपर सचिव R. Jaya. R. Jaya जी, कार्यक्रम में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
सबसे पहले यही जानना चाहेंगे कि सिकल सेल रोग क्या है?
सिकल सेल रोग ऐसा एक अनुवांशिक बीमारी है। आपने सही कहा कि जो है माता पिता से वो बच्चों में ट्रांसमिट होता है। हेरिडिटरी जो हम कहते हैं अनुवांशिक, माँ बाप से या जेनेटिकली वो ट्रांसमिट होता है। ये ऐसी एक बीमारी है जो एक हीमोग्लोबिनोपैथी जो कहते हैं, एक ब्लड डिसऑर्डर होता है। हमारा खून में जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं वो राउंड होते हैं नॉर्मल अगर हैं तो। यहाँ पर क्या होता है कि वो सिकल शेप्ड हो जाते हैं, अर्ध चंद्रमा का एक स्वरूप ले लेते हैं, जो शेप उनका बदल जाता है। और ये शेप बदलने के कारण जो प्रवाह जो होता है, रक्त का प्रवाह जो होता है हमारे शरीर में, तो वो जो है स्मूथ नहीं हो पाता है, वो उस तरह एक धारा नहीं पकड़ पाता है जिस तरह से जो है एक नॉर्मल रेड ब्लड सेल के कारण वो रक्त का धारा होती है, प्रवाह होता है हमारे शरीर में। इसके कारण जो है कई तरह के प्रॉब्लम्स आती हैं, कई तरह की समस्याएं आती हैं। जो इस बीमारी से ग्रस्त है उनको जो है ये बीमारी से कई इस तरह के सिम्टम्स होते हैं जो उनका क्वालिटी ऑफ लाइफ और उनका लॉन्जिविटी, जितने साल वो जी पाते हैं, दोनों को वो अफेक्ट करता है। लेकिन अच्छी खबर ये है कि ये मैनेजेबल डिसीज भी है। ऐसा नहीं कि आपको Sickle Cell Disease हो गया तो आप मौत के कगार में आ गए हो, ऐसा नहीं है। उसको मैनेज किया जा सकता है, एक लंबी आयु हो सकती है, ना सिर्फ एक लंबी आयु हो सकती है, एक अच्छे जिंदगी का स्तर, क्वालिटी ऑफ लिविंग जो हम कहते हैं, वो भी हम मेंटेन कर सकते हैं। मैनेजमेंट का एक इश्यू होता है।
सामान्यतः हमारे देश में ये देखा जाता है कि ये जो सिकल सेल की बीमारी है आदिवासी बहुल क्षेत्रों में, जनजातीय बहुल क्षेत्रों में ज्यादा देखी जाती है। इसका कारण क्या मानती हैं आप?
ये बात आप सच कह रहे हैं। हमने ये पाया है कि करीब सत्रह ऐसे राज्य हैं भारत में जिनमें स्पेशली तेरह राज्य जो हम सेंट्रल इंडिया के जो स्टेट्स जो हैं और साउथ इंडिया के जो स्टेट्स हैं, इनमें जो है सबसे ज़्यादा पाया जाता है। ट्राइबल पॉपुलेशन, जनजातीय समुदायों में ये ज़्यादा पाया जाता है। ऐसा नहीं कि दूसरे समुदायों में पाया नहीं जाता है, लेकिन ये कहा जाता है कि सिकल सेल का ये जो शेप जो लेता है ब्लड, वो जो है मलेरिया के साथ लड़ने के लिए एक तरह का एक इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए आया हुआ एक डिसऑर्डर है, लेकिन उसका जो है कुछ और ही तरीके हो गए हैं और ट्राइबल्स में ये खास करके पाया जाता है। ये बात तो सच है, अनुवांशिक बीमारी है तो जो है वो it's a matter of genetics.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तो इस साल ही पहली जुलाई को मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में एक कार्यक्रम में राष्ट्रीय सिकल सेल उन्मूलन मिशन दो की शुरुआत की थी। ये सिकल सेल उन्मूलन मिशन क्या है और इसके उद्देश्य क्या है?
देखिए, इससे पहले आप जो बोल रहे हैं इसका उन्मूलन क्यों चाहिए ये भी मैं एक बार बोल दूं। इस डिजीज के कई इस तरह के सिम्टम्स होते हैं, आप अगर देखेंगे तो काफ़ी दर्दनाक होता है। हमारे प्रधानमंत्री जी ने जब उन्मूलन मिशन का जो लॉन्च हुआ था उस टाइम को उन्होंने कई ऐसे सिम्टम्स गिनाए थे और उन्होंने कहा था कि ये बहुत ही एक वेदना देने वाली, बहुत ही एक पेनफुल डिजीज़ है ये, और इस कारण से इसका उन्मूलन जो है बहुत ज़रूरी है। इसके सिम्टम्स आप अगर देखेंगे तो घुटनों में जो है बहुत ज़्यादा दर्द होता है और पेन क्राइसिस कहते हैं, और वो ऐसे ही जो है मैनेज नहीं हो पाता है। उसी तरह से बार बार इस बीमारी से ग्रस्त है वो बीमार पड़ जाता है। पीली आंखें होती हैं, जॉन्डिस आई जो हम कहते हैं वो होती है, थकान महसूस होता है और इन आयरन की जो है कमी हो जाती है, अनीमिया होता है। और ये सब अनट्रीटेड अगर हों और मैनेज ना हो तो जो है धीरे धीरे ये सब जो है हमारे वाइटल ऑर्गन्स को अफेक्ट करना, प्रभावित करना शुरू कर देता है। हमारा लिवर हो, हमारा किडनी हो, मस्कुलर सिस्टम हो, हर चीज़ को जो है ये अफेक्ट करना शुरू कर देता है। इस कारण से जो है ये उन्मूलन मिशन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उन्मूलन मिशन के तहत जैसे प्रधानमंत्री जी ने लॉन्च किया, ये बजट का एक बहुत अहम अनाउंसमेंट था। और इस मिशन का ध्येय क्या है? इस मिशन का ये ध्येय है कि जो है ये आनुवांशिक बीमारी है तो इसका एक जनरेशन से, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ना आए, इसको रोकना, इंटर जनरेशनल ट्रांसमिशन को रोकना। और इसको कब तक रोकना है हमें 2047, 2047, जब हमारा देश 100 साल का स्वतंत्रता को हम मना रहे होंगे, उस उत्सव में ये भी एक हमारा एक अचीवमेंट होगा, ये हमारा ध्येय है। और इसका मतलब ये नहीं कि 2047 में हम काम करना शुरू करेंगे, इसका मतलब ये है कि आज से हमें सतर्क होना है कि जो है हम किस तरह इस पीढ़ी दर पीढ़ी में जो अनुवांशिक तरीके से ये बीमारी फैलती है इसको रोकें कैसे। इसको रोकने का बहुत सिंपल सा एक तरीका है कि जो है आप किससे शादी करेंगे, तो किससे शादी करेंगे वो हम लोग कहते हैं कि जिस तरह जो है आप जन्म कुंडली को मिलाते हैं उस तरह एक बार रक्त कुंडली को भी मिला दें। ये रक्त कुंडली मिलाने का मतलब क्या है, तीन तरह के जब आप टेस्ट कराएंगे, खून का टेस्ट किया जाता है, वो ये एक बहुत सिंपल सा एक टेस्ट है, एक प्रिक से जो है आपका खून का एक बूंद लिया जाता है और उसमें जो है आपको रेड ब्लड सेल्स जो है नॉर्मल होंगे, तो आप कैरियर हो, इसका वाहक नहीं हो और ना ही आप ग्रसित हो। हो सकता है खाली कैरियर हो, वाहक हो। वाहक के कोई सिम्टम्स नहीं होते हैं और वाहक के क्योंकि सिम्टम्स नहीं होते हैं, जब तक मेरा ब्लड टेस्ट नहीं होगा तब तक मुझे पता भी नहीं चलेगा कि मैं वाहक हूँ। बस ये है कि वाहक को बहुत ऊंची जगहों को अवॉइड करना है, हाई एल्टीट्यूड्स को अवॉइड करना है, यही है वाहक का एकमात्र सिम्टम टाइप। तीसरा है कि जो है मैं बीमारी से ग्रसित हूँ, कुछ सिम्टम है तो मैं अपने आप को टेस्ट कर लूँगा, या फिर जो है मुझे कुछ इस तरह की परेशानियां हैं जिससे जो है डॉक्टर कहते हैं कि तुम एक बार टेस्ट करा लो। अब तक तो यही होता था। इस मिशन के दौरान ये डिक्लेयर किया गया है और हमारा Ministry of Health and Family Welfare, स्वास्थ्य मंत्रालय इसका लीड मंत्रालय है, इसमें जो है उसका ही मेजर रोल है। हमारा Ministry of Tribal Affairs ये रोल है कि हम इसके बारे में किस तरह से अवेयरनेस कैसे फैलाएं, जनता को किस तरह अवेयरनेस दिलाएं, ये हमारा रोल है। अगर आप देखेंगे तो coming back to the mission, zero to forty years, नवजात शिशु से लेकर के 40 साल तक के लोगों का सात करोड़ लोग जो ट्राइबल एरियाज में रहते हैं, मतलब इन सत्रह स्टेट्स में जहां ट्राइबल डोमिनेंट पॉपुलेशन है, वहां के लोगों का टेस्टिंग, सात करोड़ लोगों का टेस्टिंग किया जाएगा, स्क्रीनिंग किया जाएगा और उसके बाद जो है उनको जो भी मैनेजमेंट है, जिस तरह का जो है उनका काउंसलिंग है, अवेयरनेस जनरेशन है, ये सब करके हमारा ये प्रयत्न होगा। टू प्रॉन्ग्ड है, एक management of those who are already diseased, जो ग्रस्त हैं, जो बीमार हैं, उनको किस तरह जो है इस बीमारी के साथ अच्छी तरह से एक, एक नियर नॉर्मल लाइफ लीड कर सकते हैं। दूसरा, इसका अनुवांशिक पीढ़ी दर पीढ़ी का ट्रांसमिशन को रोकना।
भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने एक टेस्टिंग किट डेवलप की है, इसके बारे में आपसे जानना चाहेंगे किस तरह की किट है और ये कैसे काम करती है।
जैसे मैंने कहा, नवजात शिशु से लेकर के 40 साल तक के एडल्ट्स का सबका टेस्टिंग तो इन एरियाज में सात करोड़ लोगों का टेस्टिंग होना है। जाहिर है कि टेस्टिंग किट की भी ज़रूरत पड़ेगी और इस तरह के टेस्टिंग किट दो तरीके के होते हैं। उसमें जो है आपका ब्लड लिया जाता है, फिर कंफर्मेटरी टेस्ट किया जाता है दूसरे जगह पे ले जाके, जैसे लैब को दे दिया जाता है, फिर वो होता है। दूसरा है point of care test. Point of care test में आपका उसी वक्त को ब्लड लिया जाएगा और वहीं के वहीं पंद्रह बीस मिनट में आपको रिजल्ट दे दिया जाएगा। तो इस तरह जो है छह टेस्ट, जहां तक मेरी जानकारी है, छह टेस्ट जो है आईसीएमआर रेगुलेटर है इस फील्ड का, तो इतने टेस्ट को उन्होंने ओके किया है Sickle Cell Disease के स्क्रीनिंग के लिए। और इन टेस्ट को जो है स्टेट गवर्नमेंट्स को कहा गया है कि इन टेस्ट के ज़रिए अपना अपना टारगेट्स भी दिया गया है स्टेट गवर्नमेंट्स को, क्योंकि सात करोड़ लोगों को अगले आने वाले तीन साल में जो है हमें कवर करना है। तो स्टेट्स को टेस्टिंग किट्स कौन कौन सा यूज़ करना है, प्लस कितना कितना टेस्टिंग होना है, ये दोनों जो है जानकारी स्वास्थ्य मंत्रालय ने सारे राज्यों को दिया गया है और उसके मुताबिक स्टेट्स काम कर रहे हैं।
ये टेस्टिंग किट जो है ये केंद्र सरकार राज्यों को मुफ्त उपलब्ध कराती है या इसके लिए मरीजों को भी कुछ, रोगियों को भी कुछ इसका पैसा देना पड़ता है जांच के लिए?
देखिए, नेशनल हेल्थ मिशन के तहत सिकल सेल मिशन भी उसी मिशन के अंडर एक मिशन है और उसके तहत जो है सात करोड़ लोगों का जो टेस्ट होना है वो फ्री में ही होना है और उसके लिए स्टेट गवर्नमेंट्स को एनएचएम के ज़रिए फंड्स भी मिलते हैं और वो अपने अपने एनुअल एक्शन प्लान्स में उसको ला रहे हैं और स्टेट गवर्नमेंट्स भी अपनी तरीके से जो भी करना चाहेंगे वो कर सकते हैं, लेकिन जो टेस्टिंग करा रहे हैं ये सात करोड़ लोगों के लिए ये टेस्ट फ्री है।
सिकल सेल उन्मूलन मिशन केंद्र सरकार ने शुरू किया है और राज्यों का भी उसमें सहयोग लिया जा रहा है। क्या चुनौतियां आप आगे देखती हैं इस मिशन को आगे बढ़ाने में, इसकी सफलता के बारे में?
ये बहुत ही बड़ा एक मिशन है। जैसे मैंने कहा सात करोड़ लोगों का स्क्रीनिंग, उसमें जो है करीब हम कहते हैं कि करीब दस परसेंट के लोग हम पाते हैं वाहक और करीब एक से डेढ़ परसेंट लोग पाए जाते हैं, जितने स्टडीज़ हुए हैं उनके हिसाब से बोल रही हूँ, डेढ़ परसेंट के लोग पाए जाते हैं डिसीज्ड। तो हम जब नंबर की बात करेंगे तो ये नंबर बहुत ही बड़ा नंबर है और इनको जो है इस बीमारी से ग्रसित है उसका मैनेजमेंट करना, उसको काउंसलिंग करना, क्योंकि हम लोग जो है जब बीमार पड़ता है आदमी तो वो ऑलरेडी थोड़ा डाउन हो जाता है। उसके माँ बाप जो है अगर बच्चा है तो उसको भी जो है एक इमोशनल ट्रॉमा होता है कि किस तरह जो है इसको मैनेज करें। इसीलिए लोग जो है जाके टेस्टिंग करने से भी डरते हैं, कब टेस्टिंग करना है, क्या वेट करना है क्या कि जब तक हमारा टर्न आए या हम प्रोएक्टिवली टेस्टिंग करा सकते हैं। ये सब चीज़ों के लिए जानकारी देना बहुत ज़रूरी है, जानकार होना बहुत ज़रूरी है। और ट्राइबल पॉपुलेशन में खास करके किस तरह वो जानकारी के लिए अमेनेबल होते हैं, क्योंकि वहाँ ट्रेडिशनल हीलर्स बहुत होते हैं, उनका जो ट्रेडिशनल मेडिकल प्रैक्टिसेस हैं और वो इसलिए भी क्योंकि एक्सेस नहीं होता है उनको जो हेल्थ सिस्टम्स हैं उनके लिए, सुदूरवर्ती जगहों में रहते हैं, बहुत पहाड़ी इलाकों में रहते हैं, वन इलाकों में रहते हैं, तो जो है उनके पास हो सकता है वहाँ तक आने का सुविधा भी ना हो, तो उनका डिपेंडेंस ऑन ट्रेडिशनल हीलर्स बहुत हाई होता है। और ऐसे वैद्यों को भी हमें साथ लेना होगा क्योंकि ये इन्फ्लुएंसर्स होते हैं इन एरियाज में। और जितने भी लोग इस मुहिम में शामिल करें, इस मिशन में शामिल करें। जितने भी लोग हमारा साथ देंगे उतना ही ये अवेयरनेस जनरेशन होगा। और एक बार अवेयरनेस जनरेशन हो तो जो है स्क्रीनिंग आसान हो जाता है, प्रोएक्टिवली लोग आएंगे स्क्रीनिंग करने के लिए, रेजिस्टेंस कम होगा। और मैनेजमेंट ऑफ the disease के भी चैलेंजेस हैं, क्योंकि आपको जो है उनको किस तरह करना है, क्या करना है, ये सब जानकारी देना है। Awareness generation, counselling and management and ultimately prevention of the disease, ये चारों जो है हमें साथ साथ करना होगा। ये है चैलेंज मिशन का।
सिकल सेल का जो मरीज है या इससे जो पीड़ित रोगी है, तो आपने शुरू में कहा समस्याओं का सामना करना पड़ता है, सरकार की तरफ से उसको किस तरीके के लाभ उपलब्ध कराए जाते हैं?
स्क्रीनिंग ही एक बहुत बड़ा एक रिक्वायरमेंट है, तो वो इस मिशन के जरिए हो रहा है। जैसे गुजरात को अगर आप लेंगे तो गुजरात तो जो है सिकल सेल मिशन बहुत दिनों से चला रहा है, बहुत सालों से। जब हमारे प्रधानमंत्री जी वहाँ चीफ मिनिस्टर थे, उन दिनों से जो है उन्होंने इस सिकल सेल का जो है किस तरह हम हैंडल करें वो सोच उनमें रहा है। और वहाँ पर गुजरात में एक वेरी वेल डेवलप्ड प्रोग्राम है, उसी तरह छत्तीसगढ़ में है। कई जगहों पर सिकल सेल डिजीज लोगों के लिए एक न्यूट्रिशनल कंपोनेंट दिया जाता है, कुछ ऊपरी सुविधाएं दी जाती है ताकि उनकी जिंदगी की शैली जो है थोड़ा इम्प्रूव रहे और क्वालिटी ऑफ लाइफ बेटर रहे, उनको access to health services better रहे। हम department of science and technology के साथ हम लोग जो है रिसर्च करा रहे हैं उनसे, हालांकि टेक्निकल नहीं है लेकिन एक जीन थेरेपी हो सकता है क्या, वो जो है सीएसआईआर के जरिए रिसर्च चल रहा है, वो एक क्यूर हो सकता है। उसी तरह से जो है प्रिवेंटिव किस तरह हो सकता है, दूसरी तरह के, की दवाइयाँ कैसे आ सकती हैं, ये एक पूरा एक 360 डिग्री जो है इन्वॉल्वमेंट सरकार की है।
कुल मिलाकर सिकल सेल एक गंभीर किस्म की बीमारी है और इसके बारे में ज़्यादा जो एक भूमिका हम देखते हैं या हम देख सकते हैं वो है जन जागरूकता की। लोगों को ज़रूर से ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक किया जाए। R Jaya जी, आपने हमारे लिए समय निकाला और हमसे बात की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
इस अपॉर्चुनिटी के लिए आकाशवाणी को धन्यवाद।
अभी आप सुन रहे थे सिकल सेल अनीमिया के उन्मूलन पर चर्चा। इसमें भाग ले रही थी जनजातीय कार्य मंत्रालय की अपर सचिव R Jaya. कार्यक्रम का संचालन कर रहे थे Vishal Sharma. ये कार्यक्रम आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया। इसे आप हमारे mobile app news on AIR और YouTube channel news on AIR official पर भी सुन सकते हैं। इस कार्यक्रम के संबंध में अपनी प्रतिक्रिया आप हमें ईमेल या व्हाट्सएप के माध्यम से भेज सकते हैं। ईमेल का पता है A I R N S T talks at Gmail dot com. WhatsApp number है नौ दो आठ नौ शून्य नौ चार शून्य चार चार।
ये है आकाशवाणी और आप सुन रहे हैं।